हेलो फ्रेंड्स, मैं R.B.Yadav स्वागत करते हैं आप सभी का LGR Study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि हम लोग तैयारी कर रहे हैं आने वाले मैट्रिक बोर्ड परीक्षा का। और दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं साइंस यानी कि विज्ञान Class-10th, और दोस्तों विज्ञान के जो दोस्तों हम लोग दूसरे क्लास में है, यानी का क्या दोस्तों साइंस का एक क्लास हम लोग कर चुके हैं जिसमें आपका सिलेबस देखे हैं और बहुत सारा इंट्रोडक्शन पार्ट हम क्या किए उसमें देखे हैं। आज हम लोग साइंस के दूसरे क्लास में हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि साइंस आपका तीन पार्टों में बटा हुआ है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो यहाँ पर आप ये पूछ सकते हैं कि सर आज आप क्या स्टार्ट करने वाले हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर बायोलॉजी। तो दोस्तों बता दें कि सबसे महत्वपूर्ण और जो सबसे अधिक कंसेप्ट जिसमें छिपा हुआ है वो है आपका फिजिक्स। और बच्चे को हल्का जो है भारी भी महसूस होता रहता है, ये इसी कारण सबसे पहले आज हम फिजिक्स का स्टार्टिंग कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फिजिक्स को पढ़ेंगे। उसके बाद आप लोग जैसा कहिएगा या फिर बोलिएगा कि सर बायोलॉजी पढ़ा दीजिए तो बायोलॉजी पढ़ाएंगे, या फिर कहिएगा केमिस्ट्री पढ़ा दीजिए तो हम क्या करेंगे, आपके केमिस्ट्री को देखेंगे। सबसे पहले हम लोग जो है आज फिजिक्स का स्टार्टिंग कर रहे हैं, है ना। तो बता दिए हैं आपको पिछले क्लास में भी कि आपको फिजिक्स में किस चीज़ का अध्ययन करना है, कैसे अध्ययन करना है। फिजिक्स में हम लोग फिजिकल चीज़ों को क्या करते हैं दोस्तों, अध्ययन करते हैं। जैसे आपका जो है इसके अंदर टेंथ के अंदर जो भी चीज़ पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे आपका जो प्रकाश के बारे में, मानव नेत्र कैसे काम करते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद जो है आपका चुंबक के बारे में पढ़ेंगे, जनित्र सबका क्या है अध्ययन करेंगे, विद्युत पढ़ेंगे। तो फिजिक्स में क्या पढ़ते हैं, फिजिकल चीज़ों के बारे में दोस्तों क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। आ, अभी आपका जो फिजिक्स का सबसे पहला चैप्टर है आपका एन सी ई आर टी उठाएंगे तो देखेंगे फिजिक्स का पहला चैप्टर है प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन। लेकिन हम दोस्तों उसको दो पार्ट में क्या कर दिए हैं, बांट दिए हैं। एक पार्ट है प्रकाश का परावर्तन और दूसरा पार्ट है प्रकाश का हम अपवर्तन। दोनों पार्ट को अलग-अलग पढ़ेंगे तो हमें जो है ज़्यादा जो बड़ा और या फिर भारी भरकम महसूस नहीं होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्रकाश का परावर्तन यानी कि Reflection of light हम लोग क्या किए हैं, पढ़ने वाले हैं आज, उसका क्या किया, स्टार्टिंग किया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रकाश का परावर्तन, यहाँ पर दो शब्द है, एक शब्द है प्रकाश और दूसरा शब्द है परावर्तन। तो सबसे पहले हम इस दोनों शब्दों को क्या करेंगे, अच्छा से अच्छा हम लोग क्या करेंगे, जानने का कोशिश करेंगे। सबसे पहले समझते हैं प्रकाश के बारे में, क्योंकि प्रकाश समझ पाएंगे और परावर्तन समझ पाएंगे। पहले उसके चैप्टर का जो नाम है उसको अगर अच्छा से हम समझ ले तो आगे भी बहुत क्या होगा दोस्तों, मुझे समझने में और पढ़ने में क्या होगा, जो है सहूलियत होगी। सबसे पहले समझते हैं कि प्रकाश क्या है।
अगर सिंपली पूछा जाए, इसका डिफिनीशन पूछा जाए तो हम बताएंगे कि प्रकाश एक माध्यम है जिसके मदद से, जिसके सहारे कोई आँख वाला क्या करता है दोस्तों, किसी वस्तु को देख पाता है। यानी कि कोई आँख वाला जो व्यक्ति है वो किसी वस्तु को देख पाता है तो वो किसके मदद से देख पाता है, प्रकाश के मदद से। अगर जिनके पास आँख नहीं है तो वो तो नहीं देख पाते हैं, लेकिन आँख वाले भी जो देखते हैं वो किसके मदद से देखते हैं, आपके प्रकाश के मदद से। अगर प्रकाश नहीं हो, अंधेरा हो पूरा, तो आपके पास आँख भी है, आपका आँख बहुत ही अच्छा है, फिर भी आप किसी भी चीज़ को नहीं देख पाएंगे। क्योंकि हम अभी क्या बोले कि प्रकाश एक माध्यम है, एक सहारा है, जिसके सहारा से यानी कि जिसके मदद से क्या करते हैं हम किसी भी वस्तु को क्या करते हैं दोस्तों, देख पाते हैं। अब क्या कारण है कि जब प्रकाश रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, देख पाते हैं, और जब प्रकाश नहीं रहता है तो हम लोग नहीं देख पाते हैं। ये सब बहुत ही क्या है दोस्तों आपका महत्वपूर्ण बात है। इस सभी बातों का कारण हम लोग क्या करेंगे, जानेंगे। आप लोग देखते होंगे कि आप क्या हैं, धूप से आप एकाएक क्या करके अंधेरे रूमों में जाते हैं। जैसे आप बाहर में थे, धूप में थे, और एकाएक क्या कर जाते हैं, आप अंधेरे रूमों में क्या होते हैं, आ जाते हैं, तो कुछ देर के लिए आपको दिखाई नहीं दे, देता है, और फिर जैसे 20 सेकंड 25 सेकंड के बाद आपको अंधेरा रूम में भी जो है दिखाई देने लगता है। या फिर आप किसी अंधेरे रूम से जो है क्या करते हैं, बाहर जाते हैं प्रकाश में, तो आपको तुरंत आपको जो है तभी 10 या 20 सेकेंड के लिए आपको कुछ भी दिखाई नहीं देता रहता, चक्कर चौंध लगता रहता है। तो ऐसा क्यों है? इस सभी बातों का दोस्तों कारण हम क्या करने वाले हैं इसमें जानने वाले। तो सबसे पहले मुझे पता होना चाहिए कि प्रकाश क्या है, तो हम समझ गए कि प्रकाश क्या है। प्रकाश एक माध्यम है जिसके मदद से आँख वाला, कोई आँख वाला क्या करता है, किसी वस्तु को देख पाता है। जैसा कि देखिए हम क्वेश्चन के रूप में भी आपको क्या कर दिए हैं, लेक्चर तो आपको सुनना ही है, समझाएंगे ही समझाएंगे, लेकिन आपको आपके पास क्या ना एक नोट सा भी बना रहना चाहिए। और यहाँ पर क्या करेंगे हम, लेक्चर मेथड तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे, लेकिन टेंथ का लेवल क्या ना हल्का लो होता है, और एग्जाम जो होने वाला आपका, एग्जाम में आपका क्वेश्चन आंसर के रूप में एग्जाम होता है, क्वेश्चन रहेगा और आपको उसका आंसर करना होगा। तो क्या क्या जो हम लोग जो पढ़ाई करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर के रूप में क्या करने वाले हैं दोस्तों, पढ़ाई करने वाले हैं। क्वेश्चन आंसर के रूप में पढ़ाई करने वाले, इसका मतलब है कि हम लोग पूरे सिलेबस को एक बार टॉपिक बाय टॉपिक किसके रूप में पढ़ेंगे, क्वेश्चन और आंसर के रूप में पढ़ेंगे। इससे क्या होगा सर, इससे होगा आप सारे बातों को जान भी जाएंगे और आपको जब पूरे सिलेबस जो है क्वेश्चन आंसर के रूप में आपके पास उपलब्ध भी रहेगा, और उस पूरे सिलेबस से ही कोई क्वेश्चन उठाया जाएगा तो किसी भी क्वेश्चन का जवाब आप क्या कर सकते हैं, आसानी से दे सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आप दिख रहा होगा आपको कि प्रकाश क्या है। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, प्रकाश क्या है।
हम आपको बता दें उत्तर क्या है, प्रकाश एक माध्यम है जिसके मदद से कोई आंख वाला किसी वस्तु को देख पाता है। अब आगे बोला कि प्रकाश के अनुपस्थिति में, यानी कि जब प्रकाश नहीं रहे, यानी कि सीधा समझा जाए अंधेरा रहे, है ना, प्रकाश की अनुपस्थिति में किसी वस्तु को देखना असंभव है। आप भी जानते हैं और जो है कि प्रकाश जब नहीं रहेगा तो किसी वस्तु को देखना क्या है दोस्तों, असंभव है। तो ये जान गए कि प्रकाश क्या है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अब जो प्रकाश पढ़ लिए तो प्रकाश के कुछ गुण के बारे में भी मुझे पता हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा प्रकाश के कुछ गुण। प्रकाश के गुण को क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग जानेंगे। यहाँ पर जो है पहला गुण क्या दिखाई दे रहा है, पहला गुण बोल रहा है कि प्रकाश है ना एक ऊर्जा का रूप है। देखिए प्रकाश का डिफिनीशन अनेकों वैज्ञानिक ने जो है अनेकों जो है अनेकों परिभाषा दिया है। न्यूटन भी आपके प्रकाश के परिभाषा दिए हैं, बहुत सारे वैज्ञानिक किए अलग अलग प्रकाश का क्या दिए हैं, परिभाषा दिए हैं। कुछ वैज्ञानिक है कि भाई प्रकाश एक क्या है, पैकेट के फॉर्म में रहता है। पर कुछ व्यक्ति कहते हैं कि प्रकाश जो है, जो प्रकाश जो चलती है वो तरंग के रूप में चलती है। कुछ कहते हैं कि प्रकाश एक सीधी रेखा में क्या करती है, गमन करती है। तो आप अनेकों बुक उल्टाएंगे उल्टाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है अनेकों जो है कंसेप्ट देखने को मिलेगा। लेकिन मुझे जो फॉलो करना है वो एनसीईआरटी को फॉलो करना है। एनसीईआरटी को क्या करना है, एकदम पकड़ के उसके सारे कंसेप्ट को लेकर के आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर सबसे पहला गुण आप देख रहे हैं कि प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है। सही बात है, प्रकाश भी एक क्या दोस्तों ऊर्जा है। ऊर्जा क्या है, जो हमें मदद करे, जैसे आपका बिजली क्या है एक ऊर्जा है, आपका जो है जो भी देखते हैं जिसके मदद से आपका काम हो रहा है वो सभी सभी क्या है ऊर्जा। तो प्रकाश भी क्या है दोस्तों आपका एक ऊर्जा है। दूसरा, प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग है। कुछ लोगों का मानना है या फिर वो सिद्ध भी करते हैं कि प्रकाश क्या है, एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। इसके बाद तीसरा जो गुण है, बोला जा रहा है कि प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है। ये यहाँ पर समझने वाली बात है, बहुत ही अच्छा चीज़ है कि क्या बोला जा रहा है कि प्रकाश निर्वात में, कहाँ दोस्तों, निर्वात में भी गमन कर सकता है। गमन करना मीन्स होता है चलना, चलना यानी कि प्रकाश चल सकती है। कहाँ चल सकती है, निर्वात में भी चल सकती है। सर निर्वात क्या होता है, आप सुने होंगे अंतरिक्ष का नाम है ना, या आप अंतरिक्ष कहिए या फिर उसी को क्या कहते हैं, शून्य भी कहते हैं, उसी को निर्वात भी कहते हैं। निर्वात क्या है, वैसा स्थान जहाँ कुछ भी नहीं हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, निर्वात बोलते हैं, या नहीं तो उसी को अंतरिक्ष बोलते हैं। कुछ भी नहीं मतलब हवा भी नहीं है ना, वैसा स्थान जहाँ पर आपका कुछ भी नहीं हो उसे क्या कहेंगे दोस्तों हम लोग, निर्वात कहेंगे।
पृथ्वी से जैसे आपको पता है, आप पीछे क्लास में पढ़ के आए हैं कि पृथ्वी से जैसे जैसे हम ऊपर उठते हैं, ऊपर जाते हैं, तो हवा का क्या होता जाता है दोस्तों, कमी होता जाता है। और एक निश्चित दूरी जाने के बाद उससे ऊपर हवा क्या है, हवा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वैसा स्थान जहाँ पर कुछ भी नहीं हो उसको क्या कहते हैं, निर्वात कहते हैं। तो आपका जो प्रकाश है वो गमन करती है, मतलब चल सकती है। कहाँ चल सकती है, निर्वात में भी चल सकती है। आप नाइन्थ में पढ़ के आएंगे ध्वनि के बारे में, ध्वनि मतलब साउंड, साउंड आप साउंड के बारे में आप जानते होंगे कि साउंड जो है दोस्तों वो निर्वात में गमन नहीं करती है। आप वो क्या है नौवां के अंदर पढ़ के आएंगे, लेकिन आपका जो प्रकाश है वो निर्वात में भी गमन करती है। इसके बाद अगला जो आपका जो गुण है प्रकाश का, वो बोला जा रहा है कि हवा या निर्वात में प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है। आपका प्रकाश का वेग, प्रकाश का वेग यानी कि स्पीड जो होगा दोस्तों वो क्या होगा, वेलोसिटी कहाँ सबसे अधिक होगा, हवा या निर्वात। हवा में और निर्वात में, निर्वात मतलब वैक्यूम यानी कि अंतरिक्ष, दोनों जगहों में ज़्यादा अंतर नहीं है इसके स्पीड में। और जैसे आप, आपको बता दें कि प्रकाश जो है जल से भी गमन करती है, प्रकाश कांच यानी कि शीशा से भी क्या कर सकती है दोस्तों, गमन कर सकती है। लेकिन जल में स्पीड क्या होगा, वेलोसिटी क्या होगा, कम होगा, और शीशा में भी क्या होगा, वेलोसिटी कम होगा। लेकिन हवा में और निर्वात में क्या होगा, सबसे अधिक जो है प्रकाश का क्या होता है आपका ये वेग होता है। इसके बाद पांचवा गुण क्या है प्रकाश का, पांचवा गुण है कि हवा में प्रकाश का वेग तीन गुने दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। हवा में, कहाँ पर दोस्तों, हवा में। हवा में कितना वेग होता है प्रकाश का, ये बात आप याद रखेंगे कि हवा में प्रकाश का कितना वेग होता है, तीन गुने दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी कि एक सेकंड में आपका जो है प्रकाश तीन गुने दस का पावर आठ मीटर क्या होगी, गमन कर जाएगी। और ये सब बात अगर इतना डिटेल आप पढ़िएगा तो एक भी ऑब्जेक्टिव आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा, ये मेरा क्या है दोस्तों गारंटी है, अगर आप रेगुलर क्लास करते हैं, पूरा क्लास करते हैं तब, क्योंकि हम जो पढ़ाएंगे वो पूरा सिलेबस पढ़ाएंगे तो सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव हो, एक भी क्वेश्चन आपको छूटने वाला नहीं है। केवल आपको क्या करना, रेगुलर क्लास करते चलना है। यहाँ से भी आपको ऑब्जेक्टिव बना लेता लिया जाता है कि बताओ भाई, है ना, क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि हवा में प्रकाश की चाल होती है। अब चार ऑप्शन नीचे में लिख दिया, अगर आपको सटीक आंसर याद रहेगा तो एक सेकंड भी आपको जो है आ, नहीं खोजने में लगेगा, सीधे याद रखना होगा कि हवा में प्रकाश का वेग क्या होता है, तीन गुने दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। इसके बाद प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है। प्रकाश जो गमन करती है, गमन करना मतलब चलना, वो किस में चलती है, प्रकाश एक सरल रेखा में क्या करती है दोस्तों, गमन करती है, मतलब सीधा ऐसे। आपका प्रकाश जब कभी भी चलेगी तो क्या होगा, पूरा सीधा चलेगी। आप देखते भी होंगे, जैसे आप टॉर्च बारिए तो टॉर्च बारिए तो उसका क्या है ना, फोकस पूरा सीधा जाता है, ना कि आपका ऐसे ऐसे फिर जाता है, है ना।
तो ये भी बात याद रखेंगे कि प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करते, ये भी पूछा जा सकता है आपको कि प्रकाश जो है गमन करती है किस रेखा में, सरल रेखा में, वक्र रेखा में, ए एवं बी दोनों, या फिर डी कोई नहीं। तो ऑब्जेक्टिव तो आपका यहीं से सारा क्या है बनने वाला। अगर आप पूरा सिलेबस पढ़ते हैं तो ऑब्जेक्टिव बनाने में कहीं पर प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन आप घबराइए नहीं। इधर तो आपका सभी इस इधर में भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव हम देखते ही चलते हैं। आपके लिए भी भी ऑब्जेक्टिव का भी सीरीज चल रहा है सुबह में, है ना। सुबह में प्रत्येक दिन आपको जो है 7 बजे क्या होगा, ऑब्जेक्टिव क्या होगा मिलेगा। सभी सब्जेक्ट का जितना भी vvi objective है सब वहाँ क्या करेंगे हम लोग देखने का काम करेंगे। तो लास्ट जो गुण था क्या था, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है, यानी कि इस टाइप से क्या करती है, गमन करती है। तो ये आपको क्या दिख रहा है बताइए, ये किरण टाइप सा दिख रही है कि नहीं, ये किरण आपको लग रहा है कि ऐसे गमन करेगी। तो बस मुझे पता होना चाहिए। अब अगला जो मुझे टॉपिक है, ऐसे गमन करती है तो ये किरण है, तो मुझे पता हो जाना चाहिए भाई किरण क्या होता है, किरण क्या होता है, किरण हम किसे कहते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका हम वहीं से लिए हैं, क्या लिए हैं, क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है, किरण किसे कहते हैं। तो किरण किसे कहते हैं, आंसर क्या बोल रहा है कि प्रकाश के गमन पथ, प्रकाश के गमन पथ की दिशा को किरण कहते हैं। इतना सिंपल आप क्या करेंगे, याद रखेंगे, क्या याद रखेंगे, प्रकाश के गमन पथ की दिशा को, प्रकाश जैसे गमन करती है और पथ मीन्स रास्ता, जिस रास्ता होकर के प्रकाश गमन करती है उसी के दिशा को क्या कहते हैं दोस्तों, किरण कहते हैं। तो आप किरण भी समझ गए होंगे। एक टर्म होता है किरण पुंज, क्या होता है किरण पुंज, या उसी को कहीं कहीं पे लिख रखा है प्रकाश पुंज, तो उसको भी जानिए क्या कहता है हम। तो उसके स्टेप के बाद क्या किरण पुंज का क्वेश्चन लिए। 3 नंबर क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि क्या है किरण पुंज, और उसका ही दूसरा नाम क्या होता है प्रकाश पुंज किसे कहते हैं, यानी कि किरण पुंज किसे कहते हैं। पुंज मीन्स दोस्तों होता है समूह, तो किरण पुंज तो किसका समूह, किरण का समूह। जैसे आप कहते हैं कि या फिर तो किरण माला भी इसको हम क्या करते हैं कहीं कहीं पे देखे थे कि भाई किरण माला भी कहीं कहीं पे क्या होता है लिखा रहता है। तो मेरा क्वेश्चन है कि किरण पुंज किसे कहते हैं, आंसर क्या लिखे, किरणों के समूह को, किसके समूह को, किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। जब एक से अधिक किरण रहेगा, जब किरण का समूह रहेगा तो उसको क्या बोलेंगे, किरण पुंज कहेंगे, या नहीं तो प्रकाश पुंज के नाम से भी उसे क्या करते हैं जानते हैं। यहाँ पर सिंगल किरण है तो इसे किरण पुंज नहीं कहेंगे, किरणों के समूह को क्या कहेंगे दोस्तों, किरण पुंज कहते हैं। और एक बात यहाँ पर आप देख रहे हैं, किरण, किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों, याद रखना है तीन प्रकार के। ये भी ऑब्जेक्टिव बना लेगा, यहाँ से भी कोई दिक्कत नहीं है। सब्जेक्टिव के एक एक लाइन से आपका ऑब्जेक्टिव बनाया जा सकता है। पूछ लेगा कि भाई किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं, तो आपको बता दें कि यहाँ पर क्या किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। अब तीन प्रकार के कौन कौन होता है वो भी मुझे पता होना चाहिए कि भाई पहला कौन होता है, दूसरा क्या कौन होता है और तीसरा कौन होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो किरण पुंज है उसका नाम है समांतर किरण पुंज। इसको क्या, पहला का क्या नाम है दोस्तों, समांतर किरण पुंज। दूसरा है अभिसारी किरण पुंज, तीसरा है अपसारी किरण पुंज। अब क्या होना चाहिए, मुझे डिटेल पता होना चाहिए, क्योंकि हम लोग पढ़ेंगे पॉइंट बाय पॉइंट और सिस्टम बाय सिस्टम एकदम एक चेन से पढ़ेंगे। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, ऐसे पढ़ाई करेंगे। तो किरण पुंज समझ गए, किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं, समांतर किरण पुंज, अभिसारी किरण पुंज और अपसारी किरण पुंज। तो मुझे पता होना चाहिए कि समांतर किरण पुंज किसे कहते हैं, अभिसारी किरण पुंज किसे कहते हैं और अपसारी किरण पुंज किसे कहते हैं। पता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, है ना? तो एकदम होना चाहिए। तो हम लोग चलते हैं, अब देखेंगे, देखते हैं कि समांतर किरण पुंज क्या होता है, अभिसारी किरण पुंज क्या होता है और अपसारी किरण पुंज क्या होता है। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप इतना का क्या है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना। चलिए स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों आप क्या है ना, इसका स्क्रीनशॉट टाइम टू टाइम लेते चलिए, नहीं तो आप क्या होगा डिस्क्रिप्शन में हम भी क्या करेंगे इसका PDF का लिंक दे देंगे, वहाँ से भी आप PDF क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। हम लोग अब चलते हैं आगे। चलिए अब हम देखते हैं प्रकाश जो आपका किरण पुंज था तीन प्रकार का, तीनों प्रकार के किरण पुंज के बारे में डिटेल ज्ञान प्राप्त करते हैं। सबसे पहला क्या था आपका, समांतर किरण पुंज। तो सबसे पहले जानते हैं कि समांतर किरण पुंज किसे कहते हैं। समांतर से आप ही आप जानते होंगे समांतर किसको कहते हैं, वैसा दो रेखा या फिर वैसा दो किरण जिसके बीच का दूरी हमेशा क्या हो, समान हो, उसको कहेंगे समांतर। तो किसे कहेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि जिस किरण पुंज की सभी किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं, जैसे किरण पुंज होगा तो एक से अधिक किरण होगा और एक से अधिक किरण होगा और उसका सभी किरण क्या हो, एक दूसरे के समांतर हो, तब हम क्या कहेंगे, उसे हम समांतर किरण पुंज कहते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, यहाँ पर सभी के सभी जो किरण हैं वो क्या है, एक दूसरे के समांतर है। तो जिस किरण पुंज की सभी किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं उसे हम क्या कहेंगे, समांतर किरण पुंज कहेंगे। इसके बाद दूसरा है अभिसारी किरण पुंज। अभिसारी किरण पुंज किसे कहेंगे? अब किरण पुंज है तो किरणों का समूह होगा, तो किरणों का समूह होगा तो यहाँ पर क्या होगा, क्या कहा जा रहा है कि जिस किरण पुंज की सभी किरणें एक बिंदु से एक बिंदु पर मिलती हैं, जैसे बहुत सारा किरण पुंज किरण होगा तो वो सभी के सभी जाके क्या होगा, एक बिंदु पर मिलेगा। तो क्या हुआ, जिस किरण पुंज की सभी किरणें एक बिंदु पर मिलती हैं उसे अभिसारी किरण पुंज या संसृत किरण पुंज कहते हैं। ये आपको याद रखना छोटा सा बात कि अभिसारी किरण पुंज को ही संसृत किरण पुंज के नाम से भी जाना जाता है और इस क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव में अनेकों बार पूछा जा चुका है। अगर आप क्वेश्चन बैंक उठाएंगे तो आपको जो है सारा का सारा इसमें से क्या होगा, दिखेगा, है ना। तो अभिसारी किरण पुंज का ही दूसरा नाम क्या है दोस्तों? संसृत किरण पुंज। ये समझ गए होंगे, इसको याद रखना एनी टाइम आपको ऑब्जेक्टिव के लिए। तो आप समझ गए कि अभिसारी किरण पुंज किसे कहेंगे, जिस किरण पुंज की सभी किरणें क्या हो, लग रहा हो कि एक बिंदु पे आकर के क्या हो रही है, मिल रही है। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, सभी किरण आकर के क्या हो रही है, एक जगह पे मिल रही है। और इसी कंसेप्ट के आधार पे बहुत सारा उपकरण बना हुआ है। इस कंसेप्ट के आधार पे आपका बहुत सारा उपकरण बना हुआ। आप देखे होंगे लेजर लाइट, लेजर लाइट के बारे में जानते होंगे। लेजर लाइट क्या करती है, टॉर्च के जैसा होती है, लेकिन वो टॉर्च के जैसा फैला करके प्रकाश को नहीं छोड़ती है, वो एक किरण के रूप में छोड़ती है। लेजर लाइट आप देखे होंगे और जानते भी होंगे। लेजर लाइट इसी कंसेप्ट पे आधारित है। यही कंसेप्ट लेजर लाइट में यूज किया गया है, जिसके कारण लेजर लाइट क्या करती है, वो एक किरण के रूप में जो है प्रकाश को छोड़ती है। होता क्या है, ये जो बल्ब है, लेजर लाइट बनता कैसे है, यहाँ पर जो है मान लेते हैं ये आपका क्या था, बल्ब है, और बल्ब के सामने क्या किया जाता है, ये जो आपका क्या मान लीजिए लेजर लाइट है, ये बल्ब है, यहाँ पर ऐसा लेंस लगाया जाता है इसके आगे, उस लेंस को कहते कहेंगे हम लोग, है ना, अभिसारी लेंस। क्या बोलेंगे उस लेंस को, अभिसारी लेंस यहाँ पर लगा दिया जाता है। और अभिसारी लेंस करती क्या है, यहाँ जो आया मान लीजिए कि ये आपका था बल्ब, ये बल्ब था, यहाँ से प्रकाश चलेगी और इस पर जाएगी, इस पर क्या होगी दोस्तों, सभी प्रकाश जाएगी। और ये जो अभिसारी लेंस है, अभिसारी जो किरण को क्या करेगी, लेजर लाइट में बल्ब के सामने में अभिसारी लेंस लगा दिया जाता है। और वो अभिसारी लेंस क्या करती है, जो सारा किरण इधर से बल्ब से जा रहा है उसको पूरे एक बिंदु पर क्या करती है, मिला देती है, और तब आगे क्या करती है, छोड़ती है। तो वैसा किरण पुंज जिसमें क्या हो, यह प्रतीत हो, यह लगता हो कि सभी किरण क्या कर रही, एक बिंदु पर आके मिल रही है, तो उसको क्या कहेंगे, अभिसारी किरण पुंज। हम दोस्तों क्या कहेंगे, बोलेंगे। अभिसारी किरण पुंज का दूसरा नाम है संसृत किरण पुंज, और इसी कंसेप्ट पर आधारित है लेजर लाइट। इसके बाद चलते आगे, तीसरा नंबर है अपसारी किरण पुंज, यानी कि अपसारी किरण पुंज किसे कहेंगे। तो जस्ट अभिसारी का जस्ट उल्टा क्या होगा दोस्तों, अपसारी। अभिसारी में क्या होता है, लगता रहता है कि आ आकर के सभी जो किरण है एक बिंदु पे मिल रही है, लेकिन अपसारी में क्या होगा, एक बिंदु से फैलता हुआ प्रतीत महसूस करें, यानी कि हम महसूस करेंगे, हम देखेंगे कि किरण जो है वो एक बिंदु से निकल करके और आगे जाते जैसी जा रही है वैसे क्या हो रही है, फैल रही है। यहाँ पर लिखे क्या है, जिस किरण पुंज की सभी किरणें एक बिंदु से निकलकर, एक बिंदु से निकलकर फैलती हुई प्रतीत होती हैं। प्रतीत मतलब महसूस, एक बिंदु से निकलकर फैलती हुई महसूस होती हैं, उसे अपसारी किरण पुंज या अपसृत किरण पुंज कहते हैं। अपसारी किरण पुंज का ही यहाँ पर दूसरा नाम क्या हो गया, अपसृत किरण पुंज। तो वैसा किरण पुंज जहाँ पर किरणें क्या हो, एक बिंदु से निकल करके और आगे जैसे जैसे बढ़ेगी तो वो क्या होगी दोस्तों, फैलती हुई महसूस हो, तो उसको कहेंगे अपसृत किरण पुंज। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक बिंदु से निकल करके लग रही है क्या सभी किरण पुंज क्या हो रही है, फैल रही। इस कंसेप्ट को आप समझ गए होंगे। तो चलिए हम लोग अगले कंसेप्ट को देखते हैं। बहुत ही अच्छा अच्छा कंसेप्ट देखने वाला। अगला जो आपका कंसेप्ट है वो पूछा जा रहा है कि प्रकाशीय माध्यम किसे कहते हैं। कौन सा माध्यम दोस्तों, प्रकाशीय माध्यम। प्रकाश पढ़ाई कर रहे हैं, प्रकाश चैप्टर, तो प्रकाशीय माध्यम पहले क्या करते हैं, जानते हैं कि प्रकाशीय माध्यम क्या होता है। क्या बोला जा रहा है कि वह क्षेत्र जिससे होकर प्रकाश है ना वस्तु से निकलकर आंख तक पहुंचती है। जैसे मान लीजिए कि अभी क्या है ना, यहाँ आप लाइट क्या करते हैं, जलाते हैं, यहाँ लाइट जलाते हैं, आपसे 10 मीटर की दूरी पे क्या है, कोई व्यक्ति क्या है, खड़े हैं, तो ये लाइट आपके टॉर्च से निकल करके उस वस्तु के आंख तक जाएगी। तो इस बीच में तो कुछ है, यहाँ से लेकर के और उस वक्त वो जो वो जो व्यक्ति है उसके बीच में कुछ है, क्या है, हवा है। तो हवा क्या है दोस्तों, एक प्रकाशीय माध्यम है। जैसे यहाँ पर क्या बोले हम कि वह क्षेत्र जिससे होकर प्रकाश वस्तु से निकलकर आंख तक पहुंचती हैं उस क्षेत्र को प्रकाशीय माध्यम कहते हैं। क्षेत्र मीन्स जगह, उस जगह को क्या कहेंगे, जिस जगह से होकर के आपके आंखों तक पहुंचा उस जगह को क्या कहेंगे दोस्तों, हम लोग क्या कहेंगे, प्रकाशीय माध्यम कहते हैं। अब आगे क्या है, जैसे कि क्या है, हवा। हवा एक प्रकाशीय माध्यम है, मतलब हवा से होकर के क्या कर सकती है, प्रकाश गुजर सकती है। उसके बाद पानी, पानी में भी प्रकाश जो है चलती है, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद कांच, सर कांच क्या है, कांच में शीशा है ना, शीशा भी क्या है दोस्तों आपका, आप एक प्रकाशीय माध्यम है। प्रकाशीय माध्यम कहने का अर्थ है कि इससे भी प्रकाश क्या होती है, गुजरती है। तो प्रकाशीय माध्यम समझ गए आप। प्रकाशीय माध्यम दो प्रकार के हैं, कितने प्रकार के, दो प्रकार के। तो ऑब्जेक्टिव यहाँ से भी पूछ लेगा आपको कि बताइए प्रकाशीय माध्यम कितने प्रकार के हैं। तो प्रकाशीय माध्यम कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के, समांगी और विसमांगी। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि लिखे हैं कि प्रकाशीय माध्यम दो प्रकार के होते हैं। पहला समांगी, समांगी माध्यम। समांगी माध्यम क्या होगा, जैसे आप देख लीजिए कि हवा, पानी, कांच। माध्यम किसको कहेंगे, जिस होकर के प्रकाश क्या हो सकती है, चल सकती है, आगे बढ़ सकती है, वही क्या होगा, माध्यम होगा। और यहाँ पर मुझे पढ़ना समांगी माध्यम। कुछ ऐसे माध्यम हैं जो प्रत्येक जगह पर, जिसका जो है प्रत्येक जगह पर घनत्व या फिर कह लीजिए मात्रा क्या होता है, बराबर होता है। और कुछ ऐसे माध्यम हैं जिसका घनत्व सभी जगहों पे एक जैसा नहीं होता है और कहीं पे मोटा है, कहीं पे क्या है, पतला है। तो आप पूछेंगे कि सर समांगी माध्यम क्या है। समांगी माध्यम वो माध्यम है जिसका प्रत्येक जगह पे क्या होता है दोस्तों, घनत्व और जो मोटाई है वो क्या होती है, बराबर होती है। जैसे क्या है, जल और कांच। जल जो है उसका घनत्व, जैसे आपका एक पोखरा है तो पोखरा में जितना जल है सभी का घनत्व क्या होता है, बराबर होता है। इस इस किनारे पे अगर जितना घनत्व है उतना ही घनत्व क्या होगा, उस किनारे पे होगा। तो पर जो आपका जल है कैसा माध्यम होगा, समांगी। और कांच, कांच भी, कांच का भी जो घनत्व होता है दोस्तों, अगर उस टाइप से बनाया जाए कांच को तो प्रत्येक जगह पे उसका घनत्व क्या हो सकता है, बराबर होता है। समांगी माध्यम उसको कहेंगे जिस माध्यम का घनत्व तो प्रत्येक जगह पे क्या हो, समान हो, उसको कहेंगे समांगी माध्यम। दूसरा है विसमांगी माध्यम, उसका जस्ट उल्टा, समांगी का जस्ट उल्टा। समांगी होगा जिसका घनत्व सभी जगहों पे बराबर हो, और विसमांगी होगा जिसका घनत्व सभी जगहों पे बराबर नहीं हो। जैसे क्या है, हवा का मिश्रण, हवा से तो प्रकाश चलती है लेकिन हवा का घनत्व सभी जगहों पे बराबर नहीं होता है। पृथ्वी के सतह पर सबसे अधिक हवा का क्या है, घनत्व है। जैसे जैसे आप ऊपर उठेंगे, पृथ्वी से ऊपर उठते जाएंगे तो हवा का घनत्व क्या होता जाता है, कमता जाता है। फिर भी सूरज का प्रकाश पृथ्वी तक आता है कि नहीं आता है? तो हवा माध्यम है, लेकिन हवा का घनत्व वायुमंडल में सभी जगहों पे एक जैसा नहीं है। तो हवा का जो मिश्रण है वो क्या है दोस्तों, विसमांगी माध्यम है। इतना आप समझ गए होंगे। अब होता है प्रकाशीय पदार्थ। प्रका अगला अग, अगला जो आपका क्वेश्चन है वो पूछा जा रहा है पारदर्शी पदार्थ क्या है। नाम से स्पष्ट है, पारदर्शी पदार्थ वैसा पदार्थ जिससे होकर क्या हो, प्रकाश पूरा पूरा इस साइड से उस साइड क्या हो सकती है, निकल सकते, उसको कहेंगे हम लोग पारदर्शी। पारदर्शी मतलब इस आर पार क्या हो जाएगा, प्रकाश निकल जाएगा जिस वस्तु से होकर के, उसको कहेंगे पारदर्शी पदार्थ या पारदर्शी वस्तु। जैसे सर क्या है, जैसे कांच है, जैसे हवा है, तो हवा क्या है, पारदर्शी है। कांच क्या है, कांच मतलब शीशा आपका क्या है, पारदर्शी पदार्थ है। क्या बोला जा रहा है कि पारदर्शी पदार्थ क्या है, तो जिस पदार्थ से होकर प्रकाश पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से मतलब पूरा पूरा आर पार निकल जाती है, उस पदार्थ को पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। उस पदार्थ को क्या कहते हैं, पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे कि क्या है, आपका कांच है, हवा है और पानी है। आपका पूरा पूरा प्रकाश क्या होता है, इस साइड से उस साइड निकल जाता है, तो इस सभी को क्या कहेंगे, पारदर्शी पदार्थ। तो सर जिससे प्रकाश इस साइड से उस साइड पूरा पूरा निकल जाएगा तो उसको पारदर्शी कहेंगे, और जिससे नहीं निकल पाएगा उसको क्या कहेंगे। तो सारा का सारा बात हम लोग देखने वाले हैं। हम जो पढ़ेंगे एकदम डिटेल पढ़ेंगे, पॉइंट बाय पॉइंट, एकदम सीरीज में, सीरियल बाय सीरियल, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, बहुत ही अच्छा सिस्टम से पढ़ेंगे। आप लोग अधिक से अधिक क्या कीजिए, इस बातों को शेयर कीजिए, अपने क्लास को शेयर कीजिए, और अधिक से अधिक बच्चे क्या हो जाइए, आप लोग जुड़ जाइए, ताकि मुझे भी क्या हो दोस्तों, अच्छा से अच्छा कंसेप्ट देने में मन लगे। चलिए पारदर्शी समझ गए। अब समझते हैं अपारदर्शी पदार्थ। अपारदर्शी, पारदर्शी का जस्ट उल्टा होगा, क्या होगा? अपारदर्शी। पारदर्शी क्या होता है? जिससे पूरा पूरा प्रकाश इस साइड से उस साइड निकल जाए, और अपारदर्शी क्या होगा? जिससे है ना प्रकाश इस साइड से उस साइड हो नहीं निकल पाए। जैसे कि आपका कोई दीवार है, पत्थर है, लकड़ी है या फिर मिट्टी है, इस सब से होकर के प्रकाश इस साइड से उस साइड क्या होती है? नहीं निकल पाती है, उस पदार्थ को क्या कहेंगे? अपारदर्शी। जैसे हम लिख भी दिए हैं, क्या लिखे हैं कि अपारदर्शी पदार्थ किसे कहते हैं? जिस पदार्थ से होकर, है ना, जिस पदार्थ से होकर, यहाँ पर लिखेंगे प्रकाश, जिस पदार्थ से होकर प्रकाश, जिस पदार्थ से होकर प्रकाश, ऐसे लिखेंगे, है ना, यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो गया। जिस पदार्थ से होकर प्रकाश, जिस पदार्थ से होकर प्रकाश बाहर नहीं निकल पाता है, क्या बोलेंगे? जिस पदार्थ से होकर प्रकाश बाहर नहीं निकल पाता है उस पदार्थ को अपारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे क्या है आपका, जैसे पत्थर, लकड़ी, मिट्टी, इस सबसे होकर के प्रकाश इस साइड से उस साइड नहीं निकलेगा तो अपारदर्शी। अब क्या होगा, एक तो पदार्थ हुआ जिससे पूरा पूरा प्रकाश निकल जाएगा, एक ऐसा पदार्थ हो गया जिससे प्रकाश हल्का भी नहीं निकल पाएगा, जैसे लकड़ी होकर के हल्का भी पदार्थ उस साइड नहीं निकल पाती है। कुछ ऐसे भी पदार्थ है जो क्या करती है, पर जैसे अब इस पर कुछ ऐसे पदार्थ है जिससे प्रकाश क्या करती है, अंशतः, यानी कि कुछ भाग बाहर निकल पाती है और कुछ भाग बाहर नहीं निकल पाती है, उसको कहेंगे हम लोग दोस्तों पारभासी पदार्थ। तो यहाँ पर लिखिए पारभासी पदार्थ क्या है, वैसा पदार्थ जिस हो करके प्रकाश का कुछ अंश इस साइड से उस साइड निकल जाए उसको कहेंगे हम लोग पारभासी। जैसे कि आपका क्या लिखे, जिस पदार्थ से होकर प्रकाश का कुछ अंश बाहर निकल पाता है उस पदार्थ को हम पारभासी पदार्थ कहते हैं। जैसे क्या है, तेल लगा कागज, वैसा कागज जिसमें क्या लगा हो दोस्तों, तेल लगा हो। आप एक प्रैक्टिकल कीजिएगा, क्या कीजिएगा, एक कागज ले लीजिएगा और कागज को जो है, जैसे ये आपका मान लीजिए बुक है, ये बुक है, सादा कागज लीजिएगा और सादा कागज को जैसे ही बुक पर रख देंगे तो आपको उस साइड का कुछ भी दिखाई नहीं देगा। लेकिन उसमें क्या कीजिए, आप तेल लगा दीजिए। पहले तो देखिए कि कागज लिए सीधे रखे तो इस आप इसमें पेज में क्या लिखा हुआ था, अब मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। अब क्या करेंगे, उस कागज में पूरा का पूरा क्या लगा देंगे, तेल लगा देंगे। किसी भी टाइप का तेल आप क्या करेंगे, लगा देंगे। अब आप उसको क्या करेंगे, इस पेज पर रखेंगे तो आपको क्या पता चलेगा कि अंदर का कुछ जो अक्षर है वो आपको दिखाई देने लग जाएगा। इसका मतलब है पूरा पूरा नहीं दिखाई देगा, पूरा फ्रेश नहीं दिखाई देगा, लेकिन अंशतः आधा कुछ ना कुछ भाग क्या करेगा, अक्षर का दिखाई देगा। तो तेल लगा कागज जो है वो क्या है, पारभासी है, मतलब उससे कुछ प्रकाश बाहर निकल पाती है। इसके बाद घिसा हुआ कांच, जो फ्रेश कांच है वो तो क्या होता है, पारदर्शी होता है, मतलब पूरा पूरा प्रकाश उससे निकल जाता है। लेकिन घिसा हुआ कांच, कोई जैसे आप चश्मा है, चश्मा में क्या ना उसको क्या कीजिए, पत्थर से घस दीजिए, एक साइड से क्या कर दीजिए, घस दीजिए। अब देखिए तो क्या होगा, आपको दिखेगा लेकिन पूरा पूरा फ्रेश नहीं दिखेगा, लेकिन पूरा अगर स्क्रैच नहीं लगा रहता, हल्का भी स्क्रैच नहीं लगा है तो उससे आप पूरा पूरा क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके बाद क्या है, सूती कपड़ा, सूती कपड़ा से होकर के भी प्रकाश, कुछ प्रकाश क्या है बाहर जा पाती है और कुछ को क्या करते हैं, सूती कपड़ा रोक लेती है, है ना। तो इतना कंसेप्ट अगर स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लीजिए, नहीं तो आप टेंशन लेने की बात नहीं, पूरा PDF आपको प्रोवाइड किया जाएगा, पूरे क्लास का एकदम पूरा PDF क्या होगा आपको दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन में PDF का हम लिंक डाल देंगे, आप वहां से PDF क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करते हैं कि क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास कैसा लगा है ना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और मन में कोई सुझाव या फिर कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी आप कमेंट में लिख दे, है ना, उसका हम 100% रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे और 100% रिप्लाई देंगे, है ना। और साथ ही कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर कर दे, साथ ही अपने दोस्तों में फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर कर दे। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दे ताकि कोई भी नया वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और LGR Study देखते रहिए।